हे एवरिवन विनायक है, आज मेरे पास नायतो का ड्राइव प्रो वन है। नायतो ने पहले ही एक ड्राइव प्रो वी 16 रिलीस कर दिया था जिसकी मैंने पहले रिव्यू की थी और आप में से बहुतों ने कमेंट्स में नीचे टिपनी की है कि मुझे इस वील की रिव्यू करने के लिए कहा है, तो चलिए अन्बॉक्सिंग करते हैं और इसे देखते ह यह नायतो ड्राइव प्रो वन है, स्टेरिंग वील मार्केट में नायतो का नया प्रवेश इस मॉडल में गियर शिफ्टर अलग है इसलिए यदि आपको इसकी आवशक्ता है तो इसे यूज़ करें नायतो ड्राइव प्रो एक PC, PS4, Xbox One और Xbox Series X-S पर वर्क करता है वील में 270 डिगरी स्टेरिंग, रंबल वाइबरेशन, जीरो डेट जोन है और मल्टिपल USB स्टेंडर्ड स्पोर्ट करता है स्टेरिंग वील इस तरह दिखता है और जिस तरह से बटन वील पर ही एक्सिस किये जा सकते है वो मुझे पसंद है अधिक फीचर्स को बॉक्स के किनारे चिनित किया गया है मुझे बॉक्स का डिजाइन बहुत पसंद है चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या है यहाँ पहला आइटम गियर शिफ्टर है क्रोम फिनिश इसे एक अच्छा प्रीमियम लुप देता है गियर शिफ्ट केवल उपर और नीचे होते है जैसा कि आप इसे एक में करते हैं आटमाटिक वाहन पिछले हिस्से में ये कनेक्टर है जहां आप वील से जुड़ेंगे और यह वो केबल है जिसका आप उप्योग करेंगे टेबल पर माउंट करने की अनुमती देने के लिए स्क्रू खुलता है यहाँ पैदल है वे वास्तव में अच्छे दिखते है हमारे पास ये फुट्रेस्ट भी है जिसे मोड़ा जा सकता है यहाँ रेसिंग वील अच्छा लग रहा है ऐसा लगता है कि बटनों के पीछे इटालियन फ्लैक के रंग बहुत उत्तम दरजे के है आसान पहुँच के लिए गेमपेट बटन फेस पर भी उपलब्ध है नीचे होम सेटिंग जाधी दी गई है जिन्हें आप जो खेल खेल रहे हैं उसके अनुसार मैप किया जा सकता है नेटो लोगो में ये प्यलेसं रंग होता है जैसा कि प्रकाश इसे हिट करता है गेमपेट बटन एक्स या स्क्वेर वाई या ट्राइंगल भी सिर्कल और या एक्स रबर है साइड में ग्रिप अच्छी देती है और अच्छा लुक भी देती है हमारे पास एक डी पैड और एक एनालोग स्टिक भी आसानी से उपलब्ध है हमारे पास 270 डिगरी का टनिंग रेडियस है ठीक वैसे ही जैसे आप किसी असली कार में करते है पीछे तीम पोर्ट है, पहला पैडल के लिए है, दूसरा गियर शिफ्टर के लिए है और तीसरा जब आप एक कंसोल से कनेक्ट कर रहे है जो एक कंट्रोलर कनेक्ट करने के लिए एक USB पोर्ट है हमारे पास दोनों तरफ पैडल शिफ्टर्स हैं वील यूजबी का उप्योग करके गेमिंग डिवाइस से कनेक्ट होता है बॉक्स में शामिल एक कनेक्टर यूजबी से यूजबी सी केबल और यूजबी से माइक्रो यूजबी केबल है नेटो ड्राइव पर पहिया को माउंट करने के लिए कुछ पेंच एक ग्रहक सेवा कार्ड, स्टिकर, सुरक्षा नोटिस, सक्षन कप है यह वो जगह है जहां सक्षन कप स्थापित किये जाएंगे यदि आप टेबल क्लैम्प का उप्योग नहीं करना चाहते हैं और इस तरह वे लॉक करने के लिए इंसेट और ट्विस्ट करते हैं मुझे यहां इस मैट के कारण टेबल से न चिपके रहने की समस्या थी इसलिए मैं वापस क्लैम्प पर चला गया यह क्लैम्प इन ट्विस्टेबल स्क्रू का उप्योग करके खुलते हैं प्रत्यएक पक्ष के लिए यह मैक्स पर भी मेरी टेबल पर फिट नहीं होता है इसलिए आपको इन एकस्टेंशन को हटाने की आवश्यक्ता होगी यदि आपको वील को छोटी टेबल पर स्थापित करने की आवश्यक्ता है तो screw को सुरक्षित रखना सुनिश्चित करें extension हटा दिये जाने के बाद ये पूरी तरह से काम करता है इसी तरह अगर आपका gear shifter fit नहीं होता है तो आप screw के शीर्ष को हटा सकते हैं और अब ये बहुत अच्छा fit हो गया है और ये कहीं भी नहीं जा रहा है अब पैडल स्थापित करने के लिए बस इस केबल को पीछे के पोर्ट से connect करें अब gear shifter racing wheel को अपने PC पर USB पोर्ट में प्लग करें और हो गया आप इस purple प्रकाश को यहाँ देखेंगे कि पहिया अब D input mode में है 4 LED mode PC पर purple D input mode है PC पर yellow X input mode glue PlayStation mode है और green X box mode है Nintendo Switch के लिए एक red भी है मैंने PC पर Assetto Corsa जैसे कुछ game खेला इस game में एक सीखने की अवस्था है आप अधिक्तम गती पर drive को flat out नहीं कर सकते हैं और इस तरह पैडल है रिक्ती मेरे लिए बहुत छोटी महसूस हुई और एक वास्तविक कार के इस्तिमाल होने के कारण मैं दोनों पैडल के लिए एक पैर का उप्योग नहीं कर सका और इसके बजाए मैंने प्रती पैडल एक का उप्योग किया अब फोजा 4 के लिए मुझे स्टीम वर्जिन के साथ समस्या थी क्योंकि पहिया को कंट्रोलर के रूप में प्रदर्शित नहीं किया जा रहा था मेरे पास एक Xbox Game Pass था और वो Forza 4 और 5 दोनों शामिल थे और इन वर्जिन में पहिया का पता लगाने में कोई समस्या नहीं थी और आपको मैपिंग सेट अप करने की आवश्यक्ता है और यहां एक वीडियो है कि यह कैसे करना है और अब गेम वास्तव में अच्छी तरह से काम कर रहा है यदि आपका गेम डट 3 जैसे वील को नहीं पहचानता है तो आपको वील को X Input Mode में स्विच करने की आवश्यक्ता है इससे आप गेम खेल सकते हैं लेकिन आप D Input Mode प्रदान करता है कि Precision खो देते हैं बस कुछ सेकंड के लिए यहां Home Button दबाये रखे और वील X Input Mode में चला जाता है अब डट 3 काफी Dead Zone के साथ काम करता है लेकिन फिर भी खेलने योग्य है ध्यान दे कि जब पहिया D Input Mode में होता है तो कोई Vibration या Rumble Feedback नहीं होता है लेकिन यदि आप X Input Mode में Switch करते हैं तो आपको Vibration मिलता है लेकिन पहिया उतना प्रतिक्रियाशील नहीं है अब देखते हैं कि PS4 पर वील कैसे काम करता है आपको USB से Micro USB Cable का उपयोग करके वील से Controller Connect करना होगा वील से USB Cable PS4 में जाता है अब कंसोल चालू करें और Home बटन का उपयोग करें जो PS बटन के बराबर है LED ब्लू रंग में चमकता है जो दर्शाता है कि यह PlayStation मोड में है अब पहिया का पता चला है और आप D-Pad या यहां तक की Analog Stick का उपयोग करके इंटरफेस के माध्यम से स्वाइप कर सकते हैं यहां बताया गया है कि हम Grand Tourism के भीतर इंटरफेस को कैसे नियंतरित कर सकते हैं Controller को उठाए बिना Maps आधी चुने यह उपर नीचे बाय दाय दिशा नियंतरण है जो हमें ओन स्क्रीन के बीच स्थानांतरित करने की अनुमती देता है नियंतरण इतने प्रतिक्रियाशील है कि यह खेलने को इतना मजेदार बना देता है तो वह था Nitro Drive Pro 1 निथो स्टीरिंग वील लाइन के लिए एक बड़िया नया आतिरिक्ट और नेटो PC पर D-Input Mode में खेलने का सुझाव देता है लेकिन अगर आप Rumble FX चाहते हैं तो आपको X-Input Mode पर स्विच करना होगा मुझे लगा कि Vibration की तुलना में Precision मेरे लिए अधिक महत्वपूर्ण है इसलिए मैंने D-Input Mode में खेला और Racing Wheel मेरे PS4 और PC पर वास्तव में अच्छी तरह से काम करता है और ध्यान दे कि यह केवल Vibration और Rumble का समर्थन करता है जैसा कि इसे कहा जाता है और कोई वास्तविक बल प्रतिक्रिया नहीं है जहां पहिया वास्तविक कारों की तरह बंद हो जाएगा और वापस लड़ेगा लेकिन Feedback Racing पहियों को 3-5 गुना ज्यादा खर्च करना होगा गेम खेलने में मज़ेदार थे और नियंतरन स्थिर और सटीक है और ड्राइविंग अनुभव केवल मनोरंजम के लिए है और वास्तव में आपको ड्राइव करना नहीं सिखाएगा थोड़ा सा steering नियंतरन हो सकता है लेकिन यह असली कार की तरह 100% नहीं है इसलिए यदि आ रहते हैं racing wheel जो इतना महंगा नहीं है और कई platform शर्तों के साथ काम करता है यह निराश नहीं करेगा कर nuances कर दोदे कर दो कुल जो जो जोड़ती नहीं है और कि उझाएगे ड्राइव थे अना चन से लwegen कर दाल वाह दो कि वास्तों कि कर सका क्वेश यह अने कर सकता है प्लीड़ार गा है